हेलो गाइज, आप लोगों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो आप सभी लोगों के बहुत सारे प्रश्न होते हैं कि सर मेरी स्कॉलरशिप अभी तक नहीं आई है, बहुत सारे छात्रों की स्कॉलरशिप आ चुकी है। हालांकि मैं स्कॉलरशिप से संबंधित जो भी अपडेट होती है उसको मैं टाइम टू टाइम जो है मैं लाता रहता हूं। और अभी मैंने पंद्रह तारीख को वीडियो मैंने बनाई थी, सोलह तारीख को मैंने वीडियो बनाई स्कॉलरशिप पर, सत्रह को बनाई, और मैंने सभी वीडियो में यही कहा है कि स्कॉलरशिप जो है आप सभी लोगों की बहुत ही धड़ाके से आ रही है। पंद्रह को भी स्कॉलरशिप आई है, सोलह को भी आई है, सत्रह को आई है। अपने इसी चैनल पर कम से कम एक लाख से ज्यादा छात्रों के जो इस चैनल के व्यूअर्स हैं उनकी स्कॉलरशिप जो है आ चुकी है। फिर चाहे वो instagram हो, कमेंट के माध्यम से हो या टेलीग्राम हो, सब जगह पर बच्चे जो है स्क्रीनशॉट उसका भेज रहे हैं। ठीक है, ऐसे में एक अपडेट जो है आज मॉर्निंग में निकल कर आई है, उस अपडेट के बारे में भी हम लोग देखेंगे और जिन लोगों की स्कॉलरशिप नहीं आई है उनके लिए एक अच्छी खबर है, उसको भी हम लोग देखेंगे। जो भी साथी चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, toppers hint चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो, प्लीज जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोग UP स्कॉलर्शिप से संबंधित सारी अपडेट तुरंत पा सके और बिल्कुल सही तरीके से। तो चलिए देखते हैं आज अपडेट क्या है और उस अपडेट से किसको किसको फायदा होने वाला है, उन सभी चीजों को हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। चलिए तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आपको बता दें कि जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि यूपी लेखपाल का जो विज्ञापन है वो जारी कर दिया गया है और इसी क्रम में हम बात करने वाले हैं चक्षु पब्लिकेशन की यूपी लेखपाल की बेस्ट बुक के बारे में। आप इस बुक को देख सकते हो, इसमें ग्यारह सौ से ज्यादा जो है प्रीवियस ईयर के प्रश्न हैं, साथ ही साथ दो सॉल्व पेपर भी आपको मिल जाते हैं। ये जो बुक है पूरी तरीके से जो है सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है डिजाइन किया गया है, तो बेस्ट बुक है। ये बुक जो है आपको चक्षु पब्लिकेशन की आपको जो है दुकानों पर भी मिल जाएगी, जो भी बुक स्टोर है। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, आप उस लिंक पर भी क्लिक करके ऑर्डर कर सकते हो। कॉन्टैक्ट नंबर भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप कॉल करके भी इस बुक को जो है मंगा सकते हो। तो बेहतरीन तरीके से डिजाइन किया गया है ग्राम समाज एवं विकास की जो ये पुस्तक है। साथ ही साथ मैं आपको अगर बता दूं तो इसके अलावा भी दो बुक और आती हैं। एक आपको राजस्व लेखपाल की जो है पच्चीस प्रैक्टिस सेट पेपर मिल जाएंगे, दो सॉल्व पेपर मिल जाएंगे और साथ ही साथ इसकी एक जो है काफी यानी कि कंप्लीट गाइड जिसको आप बोल सकते हो, संपूर्ण पाठ्य पुस्तक की पुस्तक आपको मिल जाएगी। तो टोटल ये तीन बुक है, इन तीनों बुक को आप ले सकते हो और आप जो है अपनी एक सीट। सबसे पहले तो आपको मैं बता दूं कि यहां पर जो थर्ड स्टेज वाले जो छात्र थे उन लोगों की जो लास्ट डेट थी फॉर्म भरने की वो दस जनवरी थी। ठीक है, सेकंड स्टेज का फॉर्म भर चुका है, तकरीबन करेक्शन भी हो चुका है सभी लोगों का और बहुत सारे छात्रों का सेकंड स्टेज में जो है स्कॉलरशिप का पैसा उनके अकाउंट में क्रेडिट भी हो चुका है। दिक्कत उन लोगों की है जिन लोगों की अभी कोई भी पैसा नहीं आया है, मतलब कुछ भी पैसा नहीं आया अकाउंट में, उन लोगों के लिए क्या अपडेट है तो मैं दिखा दूं। ये अपडेट आज जो है मॉर्निंग की अपडेट में आई थी, यानी कि मॉर्निंग के जो न्यूज पेपर थे उस न्यूज पेपर के माध्यम से ये अपडेट निकल कर आई थी अमर उजाला में। इसमें लिखा था कि छब्बीस लाख और विद्यार्थियों को होगी शुल्क भरपाई प्रदेश में छब्बीस लाख। अच्छा, आप सभी लोगों को पता भी होगा, मैंने जो, जो भी छात्र मुझे कमेंट करते हैं या जो भी छात्र मुझसे पूछते हैं पर्सनली कि सर जो है स्कॉलरशिप मेरी कब आएगी, क्योंकि मेरी नहीं है, तो मैं सभी को एक ही बात कहता हूं कि वेट करिए, क्योंकि ये स्कॉलरशिप का पैसा ना मेरे हाथ में है ना आपके हाथ में है, ये सब कुछ जो है हाथ में है वो है समाज कल्याण विभाग के। समाज कल्याण विभाग इसमें काम कर रहा है। जिन लोगों का फॉर्म पहले फॉरवर्ड हो गया है या जिन लोगों का फॉर्म बिल्कुल सही है उनको पहले दे दी जा रही है, जिन लोगों का नहीं है तो उन लोगों की अभी टेंशन नहीं लेना। अभी छब्बीस लाख लोगों को।
और जो है स्कॉलरशिप दिया जाएगा। और ये बात मुझे दो तीन दिन पहले भी पता चली थी कि अभी जो है थर्ड स्टेज वालों का अभी पैसा आना भी नहीं शुरू हुआ। क्यों? क्योंकि अभी तो उन लोगों का करेक्शन वगैरह भी बाकी है। बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जिनका करेक्शन भी करना होगा। करेक्शन जो है थर्ड स्टेज वालों की फरवरी में डेट लगी हुई, तो फरवरी में जिन लोगों का करेक्शन होना होगा उन लोगों की फरवरी में आई। अब अपडेट क्या है इसको देखते हैं। इसमें लिखा है कि प्रदेश में छब्बीस लाख और विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति के साथ शुल्क की भरपाई होगी। इसके लिए समाज कल्याण विभाग ऑनलाइन आवेदनों की जांच करवा रहा है। चालू वित्त वर्ष में अभी तक सभी वर्गों के लगभग छब्बीस लाख विद्यार्थियों को इस योजना का लाभ मिल चुका है। तो यहां पर यह बताया गया है कि 26 लाख लोगों को इस योजना का लाभ मिल चुका है और अभी 26 लाख लोगों को और भी जो है दिया जाएगा इसका लाभ, यानी टोटल बावन लाख लोगों को इसमें लाभ मिलने वाला है। साथ ही साथ यहां बताया गया कि छात्रवृत्ति व शुल्क प्रतिपूर्ति योजना का लाभ ढाई लाख रुपए तक सालाना आय वाले एस सी, एस टी और दो लाख रुपए तक सालाना आय वाले अन्य वर्गों के विद्यार्थियों को दिया जाता है। छह जनवरी तक योजना के दो चरण पूरे हो चुके हैं। इसमें 26 लाख छात्रों को भुगतान हुआ है। तीसरे चरण के डाटा को शिक्षण संस्थान 24 जनवरी तक अग्रसारित कर सकते हैं। यानी कि यहां पर बताया गया है कि 24 तारीख तक जिन लोगों का डाटा अभी फॉरवर्ड नहीं हुआ है वो लोग 24 तक कर सकते हैं। समाज कल्याण विभाग के अधिकारियों का कहना है कि अभी तक तीसरे चरण का जो डाटा अग्रसारित हो चुका है उसकी एनआईसी के जरिए जो है जांच कराई जा रही है। तीसरे चरण के सभी पात्र विद्यार्थियों को पच्चीस मार्च तक भुगतान किया जाएगा। शासन ने चालू वित्त वर्ष में बावन लाख विद्यार्थियों को योजना का लाभ देने का निर्णय लिया है। अब बात करते हैं, बहुत से छात्र कहेंगे कि सर ये थर्ड स्टेज के लिए बिल्कुल भी नहीं, इसमें सेकंड स्टेज के भी छात्र जो हैं शामिल हैं। तो जिनका भी सेकंड स्टेज फर्स्ट स्टेज में जिनका भी अभी तक नहीं स्कॉलरशिप पैसा आया है उन सभी का पैसा आएगा, तो आपको परेशान नहीं होना है। चैनल पर विश्वास करिए, मुझ पर विश्वास करिए, सारी अपडेट यहां पर सही दी जाएगी। इसीलिए मैं कहता हूं यार प्लीज खुद तो सब्सक्राइब किया करो, अपने जो भी कॉलेज के दोस्त वगैरह ना उन्हें भी भेज दिया करिए और कह दिया करिए कि सबसे बेस्ट चैनल है, इसी को सब्सक्राइब करिए, सारी अपडेट यहां पर सही तरीके से मिलेगी। तो हालांकि आप सभी लोगों को मैंने पहले भी बता दिया कि वेट करते रहिए, आप सभी की स्कॉलरशिप है जो जल्द ही आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगी। ठीक है, दरअसल आप सभी को पता कि सभी की स्कॉलरशिप एक साथ नहीं आती, इसकी कोई फिक्स डेट नहीं होती है कि आज पांच जो है उन्नीस तारीख है तो उन्नीस को ही उत्तर प्रदेश के सारे छात्रों की स्कॉलरशिप आ जाएगी, ऐसे बिल्कुल भी नहीं है। कुछ लोगों की आ जाएगी, कुछ की कल आएगी, कुछ की परसों आएगी, कुछ की नरसों आएगी, ऐसे एक एक दिन के करके जो है आप सभी लोगों की स्कॉलरशिप आ जाएगी। ठीक है, जिनकी स्कॉलरशिप आती जाएगी वो मुझे कमेंट के माध्यम से बताते जाएंगे या इंस्टा के माध्यम से मुझे बताते जाएंगे कि मेरी स्कॉलरशिप आ चुकी है। ठीक है, तो इतनी सारी आज अपडेट थी, तो जिनकी नहीं आई है आप लोग एकदम से रिलैक्स हो जाइए, जो अपडेट मिलेगी वो चैनल के माध्यम से बताया जाएगा और स्कॉलरशिप आप लोगों की आएगी, टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। बावन लाख लोगों को स्कॉलरशिप मिलनी है तो टेंशन नहीं लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।